कि देथ का चैप्टर हमने स्टार्ट किया था पिछली क्लास में में टोपिक वहां पे था प्रोफिट बेसिस प्रोफिट कैल्कुलेट करना तिल दा डेट ओफ डेथ जहां पे मैंने आप लोगों को याद है क्या टोपिक बताया था कि पार्टनर जरूरी नहीं है 31 मार्च को खतम होगा अगर एक अप्रेल 2022 है तो यहां पर आएगा 31 दोजार तेइस उसकी डेथ हुए यहां पर 31 जुलाई को ठीक है मेरे को बस यह देख के बताओ कि कि कितने महीने उसने बिजनस में जिंदा रहा है वह एप्रेल मई जून जुलाई तो वह कहीगा चार महीने का मेरे एक इस साल का प्रोफिट गिवन नहीं है लेकिन इस साल की सेल गिवन है याद रखना सेल समझ लो सो रपे किया उसमें से 95 रुपे का मैंने समान खरीदा था तो बिजनस को प्रोफिट पांच रुपे का हुए है तो पार्टनर को हिस्सा कभी भी सेल के उपर नहीं मिलता कि का दो प्रोफिट आपस में डिस्ट्रिविएट होता है प्रोफिट का मतलब होता है Income माइनस एक्सपेंसे तो अगर किसी परसन को 100 पे उसने कमाए 95 रुपे का उसने समान दुरान कितने परसेंट हमने profit कमाया था 100 रपे वाला समान अगर मैंने 5 रवे का profit कमाया तो उसको बोलते हैं 5% अगर 100 रपे की चीज है 5 रवे का profit कमाया तो 5% अगर 15 रवे का profit कमाया तो 15% तो मैं पिछले साल के comparison में calculate कर लूँगा पिछले साल हमारा धंदा कितने percent margin कमाते हैं वही margin यानि के profit होते हैं से multiply कर देंगे तो उस साल का profit आ जाएगा फिर उसके share नहीं आपको पता चल जाएगा यह तो कुछ है ही नहीं दो मिनिट का question है इलूस्येशन नंबर 62 पर आ जाओ एक्सवाइजड वाली देखना 62 था यह 61 था एक्सवाइजड वाली question पर आ जाओ रनवीर question पड़ो एक्सवाइजड वर partners in a firm sharing profit and losses in the ratio of two is to two is to one the firm closes its books 31 March every year अगर यह लाइन ना दियो तब भी हमें पता है कि business 31 March को close होता है कि मारना किसको है देखना किसका सराद निकल रहा है वाई का पहला दूसरा यह तीसरा देना है उसको old ratio बोलो क्या है एक्सवाइजड टू टू वन डेथ किसकी हुई है वाई की डेथ हो गई वाई का शेयर था टू वाई 5 और डेथ हुई है on 24 जून अब यह तो पता नहीं लगेगा कि दो महीने और 24 दिन या तो सारा कुछ मन्त में बताओ या सारा कुछ डेज में तो कितने महीने वो business में जी के गया है number of days 30 एपरिल के 31 मई के और 24 जून के सर मरा हुआ दिन लेने हैं जी हां मरा हुआ दिन भी लेने कितने होगे 30 30 60 20 80 मलब 85 दिन वो business में जी के गया है और कह रहा है 85 दिन का भी मेरे को profit चाहिए जो business ने कमाया होगा तो तीनों ने मिल के कमाया होगा है कोशन इज बोल रहे हैं न कि अंतरों नी सुनाई देगा तेनों पता मिल लगेगा कदे भी में कब में उसकी डैथ होई है 20rics दोज़ार जोड़ों alguna बीटा 18-19 ठीक बूरों है निस फीस दो जटार एक अब अगे पड़ो जोड़ profit of the firm till the date of death अब कोश्यन नहीं बोल दिये वाइज क्या लिखा हुए वाइज शेर ओफ प्रोफिट तिल दा डेट ओफ डेट यानि पचासी दिनों का याद रखना यह पूरे साल की सेल है लास्ट इंडा बनाओ गोला बनाओ ओन दा बेसिज ओफ सेल तो यह पता चल गया है अग्याओ में जुख रहे हैं याद रखना यह पूरे साल की सेल है ये पचासी दिन की सेल नहीं है और आगे लिखा हो है प्रोफिट आण City द्रिंग दा इयर लास्ट यहर यह kी सेल ते फंध्रालाक लास्ट यह के प्रोफिट भा कितना कितना साल चलो एक बंदे को तो पता लग गया एक बंदे ने दुकानदारी साबिद कर दी और किसी को नहीं पता चल रहा है पिछले साल सेल कितनी हुई है प्रोफिट कितना कमाया तो सोच के देखो यह 15 लाग की गाड़ी है समलो मैं एक शोरूम वाला हूं मैंने 15 लाग की गाड़ प्रोफिट हुआ है सेव हुआ है तो मैंने गाड़ी खरीदी कितने की होगी नहीं पता लग रहा हूं मैं कल ना एक सीक्स है साइमन क्लास के एक छोटी सी लड़की को लेके आऊंगा उससे भी एक कोशन पूछूंगा देखेंगे किसी वाद है है नहीं नहीं इदर तिन ल बारहहँ खर्चा होएगा ठीक है अब पिछले साल प्रोफिट हुआ थीन लाख 15की सेल के उपर क्या कोई को ये बता सकता है पिछले साल मैंने कितने प्रोफिट कर गया है प्रोफिट की सुम्पिज़ तो मैंने 3 लाग क्माई है कोुषिन में गिवन है जो किे सुमाफिब के सुम murmur तो 3 लाग है मैंने कितने प्रोफिट का में को हुआ can you कि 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 हुआ अ प्टार्वाज को चाहिए और लुट्टार्श करें कि अ एंपे कि अधिल नडिक है प्यार्व में आर्ट पॉर ब करें के शुझज को यह बाला अध्या प्सुझा पॉर करें वहां आद गो झाल बादा भाल बाल जया है अधुटें उड़िया है करने आती है सेल के ओपर अपने कितना कमाया प्रोफिट डिवैड़ वाइज सेल इन्टु हंड्रेट बात कातम अगर आप तीन लाग डिवैड़ दुना सो कर तो बीस परसेंट आ जाएगा दो चीज़े कैलकुलेट होती है बिजनेस में कभी भी रूपिस के उपर नहीं जाता फॉर एक्जामपल मैंने एक सीजन है इसलिए पूरा डिटेल में करा रहा हूं उसके बाद दुबारा से लोजिक नहीं कराएंगे उसके बाद सीधा फोर्मुला क्योंकि तीन मिनिट का कोश्चन है मैं दस मिनिट लगा र लगाएंगे लट्स वन क्लास में पिछले साल मैंने एक चीज बताई थी एक लड़का उसके नंबर थे पांस उसकी एक लड़का उसके नंबर आए थे 150 फाइनल में नंबर आए 150 घर पर जाके बतार है ओओओओओओ देड़ सो नंबर आए एंखुशी से लड़ू- फ्रफ ए घरवालों को लग रह अधर व्यागा पता सकते हैं कितने पर सेंट आई आप लोगों को कभी भी result card में percentage तोड़ी दी होती है आपको भी तो यही दी होते हैं total number आए है 150 out of 500 तो आप percentage कैसे calculate करते हो अपनी mark sheet की तो आप percentage calculate करते हो देखो यह तो हो गए marks यह तो हो गए marks यह तो हो गए marks डेट सो number out of 500 कितने percentage आई डेड़ सो आए है आउट ओफ जब जब मैं यह चीज़ बोलता हूं ना आउट ओफ आउट ओफ यानि कितने में से तो उसको divide कर देते हैं percentage के लिए हमेशा calculate सो से करते हैं कितने percentage के लिए हमेशा calculate सो से करते हैं कितने परसेंट बनते हैं 30 बनते हैं 30 वाला पास उसके हैं ऊपर तो लग रहा सा 200 नंबर है उपर तो लग रहा था 500 नंबर हैं क्या बात है बात में पता चला 500 में से हैं यह बात कितने परसेंट हुए 30% अब मेरे को एक चीज बताओ एक कोशन पूस्ता हूं क्या मार्क्स जो है किसी चीज को जस्टिफाई कर रही है या प्रसेंटेज हमेशा प्रसेंटेज जस्टिफाई करती है एक और अगले साल फिर से पेपर हुए फिर से बेटा रिपोर्ट गार लेके गया बेटा गारा पापा नंबर आए साड़े चार सो पिछली बार तो तुन्हें लड्डू बांटे थे दोखा दे दिया था पहले यह बता आउट ओफ कितने में से कर लो बाद कर लो बाद आप परसेंटेज कितने बन रहे हैं अब अगर आप साड़े 400 को 2000 से डिवाइड करोगे ना साड़े 400 को 2000 से डिवाइड करोगे कोई बताएगा क्या परसेंटेज है या आप भी ऐसा ही हो साड़े 400 वाले सारे 22.5 25 परसेंट होते हैं 500 25 परसेंट होते हैं देखो 500 का हद 2000 का 50 परसेंट कितना होता है 25 परसेंट कितना होएगा 500 तो यह 25 परसेंट से भी कम कितने बोले दे साड़े बाई परसेंट अब मेरे को बताओ जब यहां पर मेरे को कोई एक चीज का ओपीनियन लेने हैं किसी को सलाह देनी है कोई डिसीजन लेने मेरे नंबर साड़े चार सो हैं मैं इससाफ से बिजनस के स्टेटस को यह दिखाता है कि वाई साब कमाया कितने हैं कितने परसेंट मिलता है अब मैंने एक बार ना बेंक में अबिकराई थी एक लाग रुवे की उसके उपर इंटरस्ट मिला था मेरे को 5600 है कि क्रोड की उसको कितना मिला या पांच लाक साठ रबी कि अब अगर मैं इसको इसके साथ कंपेर करूं क्या कोई बात बनेगी अगर मैं को मेरे को पांच लाग साट अजार का इंट्रस्ट मिला वह यार तेरे को तो बहुत बढ़ी इंट्रस्ट मिला है मुझे मिला था सिरफ फिफ्टे सिक्स एंड्रेट भाई सब एफडी कितने की एक लाग की मेरी कितनी है एक क्रोड की फरसेंटे़ दोनों की पांच है तो कभी भी कोई एंड्र जो हैंना किसी teasing को याद रखना जिवलाग अब मैं प्रिलिंट रहूं न एकम बैस भी बहुक्त करनी होती है या कोई चीज रिफ्लेक्ट करती है ना हमेशा परसेंटेज पर वह एक्ट्वल रिफ्लेक्शन देती है ना की रूपीज पर ना की मार्क्स पर अब बिजनेस में यहां पर प्रोफिट कितना हुग अब इससे तो लग रहा है तीन लाग का प्रोफिट बहुत बड़ी है सोचके चलो तो सबसे पहले हमें हुमे क्यालकूलेट करनी पड़ेगी पिछले साल हमने प्रोफिट कमाया कितने प्रेसेंट और प्रोफिट हमेशा जो होता इंटो हंडरेट तो तीन लाख डिवाइड़ वाई पंदरा लाख मल्टिपलाइब आए सो तो मलब बिजनेस बीस परसेंट प्रोफिट कमाता है पिछले पूरे साल में तो अगर इस साल में मेरी जितनी सेल है मैं यह सोचनों पिछले साल भी 20% कमाते थे इस साल भी 20% कमाते ह तो जितनी मेरी ये वले जो सेल है पचासी दिनों की पचासी दिनों का प्रोफिट नहीं दिया हुआ था इसलिए सारा चक्कर करना पड़ रहा है पिछले जो दो कोशन किये थे उसमें पचासी दिनों का प्रोफिट था इसमें पचासी दिनों का प्रोफिट नहीं गिवन सेल गीवन है जब सेल गीवन है मेरे को प्रोफिट की परसेंटेज तो पता है ना तो सेल को प्रसेंटेज से मल्टिप्लाई करो प्रोफिट की अमांट आजेगी और वो मरे हुए पार्टनर को दे देंगे आगे पड़ो आगे क्या लिखा हुए प्रोफिट हो गया सेल हो गया तीन लाग के बाद पढ़ रहा हूं तीन लाग के बाद देखना क्या वर्ड दिखा हुए सेल्स फ्रॉम एक अपरेल दोजर अठारा गुरु के रहे तेनू समझ ही नहीं है न क्योंकि उत्ते है नहीं न सेल्स भुक किछ है गर्विन उदसे किते हैं सेल्स फ्रॉम फर्स्ट एप्रेल टोजर अठारा वर दो लाग यह कौन से पीरिड की सेल है जितने दिन वो जिन्दा था मलब इसको बोला जाता है तो उसकी सेल है दो लाग प्रेट और वाइस डेथ गुडविल ऑफ फर्म गुडविल भी है पड़ टोटल अमॉंट पेबल टुवाइस एक्जिक्टर ओफ एक लाग पुछ अतर अजार दिस अमॉंट वोस पेड़ों 15 जुलाई मरा कब था चोबिस जून सैटलमेंट का बुरी है कितने दिनों के बाद 15 जुलाई यानि कि कुछ 20-20 दिनों के बाद अगर 24 जून को बंदा मर जाया 15 जुलाई को उसको सारे पैसे वापिस मिल रहे हैं उसके एक्जिक्टर को तो 20-21 दिन हो गई सर्वों ठीक है कि करना क्या है कि करना यह है कि स्टैप नंबर वन यह आपने निकाल दिया है कि 20 अब मेरे को निकालने प्रोफिट ऑफ करंट यह प्रोफिट ओफ करंट यह ब्रैकेड में लिख देंगे 85 डेज का प्रोफिट क्या है 85 डेज में बिजनस ने टोटल कितनी सेल किया है कि दो लाग लवुदे और जशन नहीं है सिरफ जोश में या थोड़े आक्टिव बाकियों को तो चैप्टर ही नहीं समझा रहा हो कोई बात नहीं आ जाएगा धीरे दिरे चलो लवुदे बताना एक य tv वर 55 डिन की सेल कितनी चैक पंचासी दिन का प्रोफिट कितने है कोश्ट में दो हुग से ऑपर में हर साल कितना प्रोफिट कमाता हूं 20 परसेंट तो दो लाग की मेरी सेल है इसका 20 परसेंट मेरा प्रोफिट हो गया तो मतलब मैंने कितना कमाया होगा 40,000 प्रोफिट यह आपको पता है 40,000 प्रोफिट कुरे साल क्या है या 85 दिन का क्योंकि 85 दिन की सेल है तो 85 दिन का प्रोफिट आ गया अब मिरको क्या दिन है वाइ को वाइ का प्रोफिट निकालना है वाइस प्रोफिट कि चालीज हझार इन टू को टू बाइफ यह था इंज्बड तो पांच अट्ट सोलह हजार इमालों उसको 16000 भंभक हमने हिस्सा देना है सर किया कैसे तीन स्टेप में किया डोक्टर की उपाधी मिलिया आपको पेशन्ट आया आपके सामने सबसे पहले आपने क्या किया कि भाई बिमारी क्या है इस कोश्चन की जो बिमारी थी ना वो था कोश्चन में प्रोफिट गिवन नहीं था और पार्टनर को प्रोफिट में हिस्सा देना था इस कोश्चन में से एक यादा partner को profit में हिस्साहँ नहें था लेकिन sale थी और पिछले साल की सगा पॉइब शेंटेज्टी तो मैंने एज्युम कर लिये जितने साल जितना पुष्ट में पिछले साल कमाता हूं इस साल भी उतने पॉइब तो मैंने तो चीज समझ में आगी दूसरे नंबर मेंने क्या किया 85 दिन का प्रोफिट निकाल लिया वही तो जड़ थी ना बिमारी तो वही थी प्रोफिट गिवन नहीं था 40,000 तो लेकिन प्रोफिट आगया अब इसका दूसरा ओल्टरनेटिव देखो और इसको शोट तरीके से कैसे निकाल सकते हैं अगर मैं पहले लोंग तरीक का करवा देता आप तो यहां तक समझते ही ना क्योंकि किसी कोशन में प्रसेंटेज गिवन होती है तो आप यह तो हो है लोंग वाला जो मैंने अभी आपको करवाई है अब शोटकट सिखाऊंगा लेकिन हर कोशन में शोटकट चल नहीं सकता इसलिए मेरे को दोनों करवाने पड़ें ठीक है सैकेंड अल्टरनेटिव शोटकट जिन्दगी के कुछ पन्य पलटो दो या तीन फॉर्मूला लिखवाया हुए सेल बेसिस मेथटड का में शेर उफ प्रोफिट होन्ता सेल बेसिस को पीज़ांग अपनी अपनी को पीज़ा उखाए चेल बेसिस चापँला बताओ मेरे को को पीपे लिखवाया था पिछली क एक्तेSel में लास्ट येर प्रॉफिट ये थे लाफ्लस येर शेड लिखो देखो जी ये बन गया अब इससे देखना वही का वही आएग जादू देखो मैथ पalta याड तीन लाका फॉर्ट की रिया लास्ट येर का सेल पते हैं कितनी हिए त Mister बढ़ी है मैं तो क्या ही रहूं वह त्रक्की करेगा मेरे भाई अच्छा क्रेंटियर की सेल कितनी है कि क्रेंटियर की और उसका शेर क्या है टू बाइफाइफ करना इसको सोल्व जल्दी से अही नहीं सोल्वता करो बढ़ा टूर अच्छा करो झाल झाल से मारे वही तो किया था अभी मैं आपको उपर वाला दिखाता हूं जोदू मैत का जादूगर कि कितना आ रहा था ये टोटल कूल सारा सोल्व करके इस फोटी नहीं यार फिर आप लोगों ने किया ही नहीं को मेरे को जैसिन पर भरोस्त है अधर शोला अजार आएगा ना वाइस शेर ओफिट निकाला अच्छ तो करना था ना देखो पूरा था अब इधर देखो उपर देखो उपर देखोंगे अमने सबसे पहले क्या किया इधर देखना उपर फर्स्ट इप में तीन लाग डिवैड़वे 15 लाग एक बर के लिए मल्टिप्लाई सो छोड़ दो तीन लाग डिवैड़वे 15 लाग इंटू 100 करके 20 परसेंट आ गया फिर 2 लाग को 20 परसेंट से मल्टिप्लाई कर दिया अल्टिमेटली यही बोलते है इसको तीन लाग डिवैड़वे 15 लाग ना मैंने सो से मल्टिप्लाई किया ना डिवाइड किया सीधा 2 लाग से मल्टिप्लाई कर दिया उससे क्या निकला मेरे 85 दिनों की सेल निकल गई नहीं समझ आता तो फोमला याद कर लो करंटियर लास्ट ये प्रोफिट ठीक है जी अब कोश्चन में देखो अब प्रोफिट निकलाया उसका हिस्सा निकलाया अब कोश्चन में दो चीज़े देखने होती थी याद करो केस वन और केस टू क्या इस बंद्दे को शरम आ रही है यह शरम नहीं आ रही क्या ये प्रोफिट शेरिंग रेशो चेंज प्यासर चेंज नहीं हो ले तो बिजनेश के खाते में पट जाएगा बिजनेश का खाता क्या बोलता है टे अट contribute और अजयने और सुम खुत면 य होगया नहीं होगर च्रेहां बान करेकरद सुन क्यूंवर कि विल भी दिवी थी पॉइंट नमबर टू वरकिंग नमबर टू गुडविल कोजिशन में नोट सो देखो जिंदगी के कुछ पन्ने पलतो अपने दो या तीन देखो गुडविल को किस रेशो में करते हैं रेटायर्मेंट का जैप्ठर है अब ऐसे सोच हो है डैथ का शैप्ठर ही नहीं है गुडविल यानी के गैनिक रेशो अब गैनिंग रेशो तो जब चेंज ली नहीं हो रहीüh वहाई कि वहाई वंही होगी रेशों क्या थी टू टू या तो गिनिंघ रेशों जो बन गई थेक है तो वाइब अ शेर बता दोcade टोटल बिजनस की गुडविल क्या है गुर के रिद गुडविल बोलियो वाई का शेर बोलियो सोल्व करियो क्या बनते है नहीं आता एक बार बोल दे के मैं नहीं कर सकता है कितना आ रहा है बस अभी इसकी जर्नल एंट्री कर दो बोलियो गुर के रिद जर्नल एंट्री बोलियो गुडविल बांट नहीं है जर्नल एंट्री बोल बोल क्या क्या बनेगा किसको डैबिट करने किसको क्रेडिट खड़ा हो के बोल खड़ा हो जाओ जल्दी जल्दी कर शबाश एक्स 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 कैपिटल एकाउंट डैबिट आगे बोल जैट को डैबिट क्यों कर रहे है क्योंकि वो कुण सा मर रहे है ऐसे कुण सा चेप्टर चल रहे है मृत्वी ओफ पार्टनर एक्स में मांट कितनी आएगी कैसे सोल्व करेंगे कैसे सोल्व करेंगे 3600 12000 गलत है कैसे सोल्व करेंगे कितना आ रहे है जशन 32000 और 16000 समझागे है अगला कुशन बोड़ते है कि पर लेए करो जल्दी से कि सिम्रेज जी आप रोज लेड क्यों आंदे है इस कोशन में डाउट है आगया समझ अगला कोशन लिको एक्जामपल एक्जामपल लिखना ओल्ड रेश्यो ओल्ड रेश्यो ओल्ड रेश्यो वन वन टू 2022 प्रोफिट पार्णस के नहीं में भी सी 22 22 का प्रोफिट है जी आपके पास चार लाग रुपे 2022 की सेल्स जो है वो है जी 40 लाग रुपे डेथ की डेट है सी सी को मार देते हैं आपका सी की डेथ होई है जी तीस नो दोजार तीस जून दोजार तेस यह प्रोफिट 2022 का है मार्च नहीं लिखा मैंने यह दिसंबर 2022 का लिख है कि नहीं तो पोजिशन में लिखा हुएगा कि मार्च नहीं है तो मैंने लिख दिया दिसंबर 2022 का प्रोफिट और सी की डेथ कब हुई है 30 जून दिसंबर 2022 22 के बाद आता है 23 जून 2023 ठीक है जी एक मिन्ट चौर दस परसेंट तो सेल अप टू तीज छे दोज़र 23 तीज लाख कैलकुलेट सीज शेर ओफ प्रोफिट कैलकुलेट सीज शेर ओफ प्रोफिट टाइम मैंने गिनना शुरू कर दिया डेड़ मिनिट में हो जाना चाहिए मैक्सिमम शुरू हो गया टाइम एक दो तीन चाहर पांच छे साथ आज नो दस ग्यारा बारा तू करे मानिच करते हैं तू तह नहीं गोलेगर कि पंद्रा सोला स्थारा अठारा कि यहाँ कि पैंते सेकिंड हो गए ओंदेख किमिक भी नजर मार रहे है इदरों मिल जिए उद्रों मिल देख कुछ दा कार लेगर अपने आपर यारे कि दिखा यार गर्व उन्हों दिखा आओ देख उन्हों दिक्कत हो रही है कि वाई का शेर ओफ प्रोफिट है कि मैंने निकाला नहीं है मेरे को पत्ता भी निए गर्व यार उन्हों दिखा आत्ता गर्व पता मैंनों कि ना मेरा छोटा भाई ना पता इमें इमें तिर्थिया ना जरा हूं आख्ञा देओ नहीं और जड़ा अग्गे रख्या करें यार जिदर बूक रखी वे ना उदर कोपी रख्या करें जलुक को उन्हों दिक्कत हो दिए देखनी से जशन थोड़ा नेडे रख्या करो यार को पियार थोड़ा ब्रदर दे हेल्प करया करो प्रोफिट हैं जी बताना क्या फोमला लगेर लास्ट यइर प्रोफिट क्या था צार लाक लास्ट यर सेल क्या थी multiply 30 लाख percentage वाला ना करो multiply by frontier sale into 2 by 4 लाख divided by 40 आप 10% ये आ गया profit आ गया 3 लाख पर ये 3 लाख सिरफ business का profit है multiply by 2 by 4 1,5 लाख आ रहे ठीक है जी 1,5 लाख आ रहे entry करो P&L suspense account to seize capital खुशलीन एंट्री कर ली entry करो P&L suspense account debit आगे अब समझा आगे या मेरे भाई अच्छा लग रहेगा न अब और सर हमारी ने एक्च्छली क्लास सिर्वत्य बीस पर चिस मिनिट के बाद जब तक हम अपने गर्व भाई से गर्व से समझे न ले अगला कोश्चन दानिश दानिश अनना प्रंजल और पार्टनर्स इन फर्म शेरिंग प्रोफिट एंड लोसी जिन्दा रेशो फाइव थ्री टू मिल गया जी कोश्चन मिल गया है कि 63 नंबर है देर बुक्स क्लोज और 31 मार्च मरा कौन दानिश फर्स्ट वाला कुश करें आपके बुक में नहीं होएगा बुक बड़ी पुरानी है यह दोजर बीस का है सीवी से का सैंपल वेपर का कोश्चन है समझ लेना क्या है दानिश सर आपको कैसे पता छे मीने के पास 30 सब्टेंबर क्योंकि साल क्योंकि साल देखो आधा आधा 30 सब्टेंबर को खतम होता है आगे 30 मार्च को अब उसको पैसे क्या क्या मिलेंगे एक्जीक्यूटर ऑफ दानिश मैंने कहा था ना एक वार बंदे को मरने दो रिष्टेदार आप निकल के आ जाएंगे ऐसे रिष्टदार निकल के आएंगे किसे ने सुने भी नहीं होते हैं पॉइंट नमबर वन उसको क्या दे रहे हैं सबसे पहले हिस शेर ऑफ कैपिटल ये कौन सी कैपिटल है उसकी जो बैलेंस ब्लोट डाउन होती है ना उसको उसके कैपिटल क है उसको दो तरह के पैसे देने है एक उसकी पहले कैपिटल के दूसरे उसके गुडविल के अगे सेकेंड पॉइंट में पढ़ो फिश्यर ओफ प्रॉफिट अप्टू देट ओफ डैथ ओन दा बेसिस ओफ सेल पहले तो इसको कर दो डिब या गोल या अंडा मार दो इसको यह पता चल गया सेल बेसिस पर पूछ रहे हैं तिल दा डेट ओफ डैथ सेल फोर दा इयर एंडिंग 31 मार्च 2019 यह पिछला साल हो गया देखना आज लवू दे पूरा जोश में बैटा गया मंडे तो आपा जोश में होते हैं बाकि सारे मंडे सोस्त होते हैं आपा जोश में परसन का सराद कब रखा जा रहें 30 सेप्टेंबर 2019 यह कौन सा फैनेंशल यह हुआ कि दोजार उन्निस उन्निस बीस कोमर्स वाली गल्बात आज दिखने दी तो आटेज किसी इच है एक दो जुन्हें नू छोड़के 31 परसन की डैथ हुई है 30 सेप्टेंबर 2019 यह निके उन्निस बीस में मरा तो यह निके पिछला साल कौन सा होगा अठारा उन्निस या इसको 10 परसेंट फर्स्ट स्टेप इन्होंने कैल्कुलेट करके दे दिया 10 परसेंट सेल्स शो अग्रोथ ट्रेंड ओफ 20 परसेंट सरी नहीं समझा आपने बताया नहीं था ना मलब हर साल से सेल जो है वो 20 परसेंट इंक्रीज हो गई पहले जो सेल थी वो दो लाग थी इस साल क् सेल और बढ़ गई है एंड परसेंटेज ओफ प्रोफिट रिड्यूस्ट बाइवन परसेंट सेल बढ़ गया लेकिन प्रोफिट कम हो गया है अमाउंट पेबल टू दानिश वोस ट्रांसफर्ट हो इस एक्जिक्यूटर सोलूशन ना देखो एक बार खूद ट्राई करो उ ठीक है हाफ एमाउंट पेबल टू दानिश उसके एक्जिक्यूटर को दे दिया अब आप लोग सिर्व मेरे को यह कैलकुलेट करके दिखा उसका शेर ओफ प्रोफिट कैसे कैलकुलेट कर सकते हूं दिखें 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 गर्व लबुदे जशन इन टीन पे आ कि सिर्व मेरे को यह कैलकुलेट करना है कि उसका शेर का प्रोफिट कितना मिल रहे हैं थोट फुल पोइंट जो बंदा सोचना चाता है उससी कोई समझा सकता है यह फॉर्मुला काम ने करेगा इस वाले पोइंट पे लास यह प्रोफिट डिवाइडि द्धू यह सेल्तु फॉर्मुला काम nie करेगा सोच काम करेगी है अब जिशन की सोच की ताकत देखते हैं आज जशन कहा तक महुंचे निकालना हम यह देखो यह सेकंड पॉइंट है मेरे को यह निकालना है दानीश को कि छे महिने में कितना पैसा मिलेगा अब शे महिने का ना प्रोफिट गिवन नहीं है कोश्चन में जशन वेरी गुड दस अजार आठ सो जिसने निकालना हमलब एक्सिलेंट दिमाग है एक्सिलेंट दिमाग कहने का मुलब यह है कि मोक्के पे सोच रहे हो ऐसा नहीं कि पॉइंट बहर की दुनिया से आगया नोन-मेडिकल का कोश्चन डाल दिया बंदे ने सोच है सरह मोर नहीं सोच सकते हैं आप भी बता दो हमारी दर्व से तो हाथ खड़े है कोश्चन नमबर क्या है 63 यह मैंने बना दी एक टाइम लाइं यह होगया मेरा करंटियर करंटियर कौन से है तीस सप्टेमबर 2019 यानिके 2019-2020 यहां पर पर संब्वार्ट देते हैं 30 सप्टेमबर 2019 यह होगया पिछला साल है, पिछला साल होगे 18-19, कोशन का डेटा समझो आप, कोशन का डेटा ये है कि इस साल की जो सेल है ना, पूरे साल की सेल, पूरे साल की सेल, पिछले इस वाले कोशन में तो हमें, पूरे साल की सेल दी होते थी, कहां पे कितनी है, सेल 2,00, और 10% प्रोफिट कमाया जाते हैं कि इस साल इस पूरे साल में 30 सेप्टमबर तक नहीं बोला कि इस साल में जो सेल का ट्रेंड है वो 20 परसेंट बढ़ जाएगा तो अगर मैं देखूं करण्ट इयर सेल क्रण्ट इयर मेरा कौन सा बना इस साल में बढ़ रहे हैं मतलब आपका बिजनस बढ़ रहे हैं मतलब कि आपका बिजनस दो लाख रुपे का पहले था दो लाख का ट्वंटी परसेंट इतना होता है तो मतलब इस साल में दोलाग चाली सेवाग हमें यह सेप्टेमबर की नहीं बोल रहा है को अब प्थले साल की सेव थी दोलाख इस साल की seo बढ़ जाएगी तो 2,20,000 तो टोटल सेल होगी 2,40,000 यहां तक समझाए है करंटीर की सेल लेकिन यह तो यह क्रंटीर की सेल है क्या मैं उसको पूरे साल का पूरा साल तो यहां पे खतम हो रहा है 31 मार्च 2020 क्या मैं उसको जब वो जिया नहीं था तब भी मैं उसको पैसे सेल लेंगे ना तो मेरे को क्या निकालना पड़ेगा उसका जो प्रोफिट है क्रंट इयर सेल जो है अब टू सेप्टमबर तो 2,40,000 का 6 बेटे 12 कर दो वह आ जाएगा Assistant कि पूल एक लाग ब्लाग बीस ख़ा जार ये भी बटा एक लाग बीस ख़ार सेल आई अभी जो पिछले Qależन में हमें ती है पिछले Qate निकालने निजभी एक एकद्टे के लाघ बीस अजार प्रोफिट कमाते थे हम मेल्टिपल हयं कि से करने हैं पिछले साल व्पोर्फिड कमाते थे कोश्ण कहा रहा था दस परसेंट इस साल एक प्रसेंट कम कमा रहे हैतो 10 मैंनस एक नोपर सर्केंट यह तो बड़ा सोकल पिछले साल का profit question कहा रहे हैं कि 10% कमाते हो इस साल 1% कम कमारे हो तो 9% तो दानिश्च का जो profit आएगा कि एक लागवीज़ार का 9% कितना होता है जी जी लाइब कि दसदार आठ सो और ते लिए कि यह थोड़ा सा गलत लग रहा है कि गलत है यह यह गलत है गलत है आप एक चीज समझो वैसे तो आज आप लोग समझदार नहीं हो लेकिन फिर भी समझो यह देखो यह हुई है मेरी करंटीर की सेल पिछले साल की सेल थी कि दो लाग इस साल की सेल होगी दो लाग चाली सजार यह तो पूरे साल की सेल है बंदा मरा कब है आध्य साल में तो पहले आध्य साल की सेल निकाल ली फिर आध्य साल की सेल यह तो पूरे बिजनस की सेल है ना तो उसका प्रोफिट निकाल है हमने नो परसेंट तो यह जो तो 10,000 का profit है यह तो पूरे business का profit है ना इसको उससे भी तो multiply करोगे ना उसका share कितने है प्रोफिट एक बार फिर से इधर देखो तो पूरे business का था ना यह दो लाख 40,000 जो सेल है पूरे business की है इधर देखो मैं आपको बताता हूं यह दो लाख 40,000 सेल किसकी है पूरे business की अभी पूरे business की सेल 6 महिने की आप ऐसे निकाल लेंगे कितने percent है profit, no percent profit है उसके share से भी तो multiply करोगे ना यह तो पूरे business का role है पूरे business में से उसका हिस्सा कितने है पांच बटे 10 तो यह solve करके आता है 5,400 पूरे business का था 10,800 का 6 महिने का यहां पर बता है आपको क्या क्या calculate करना पड़ेगा पूरे business का sale कितने है पूरे business का profit कितने है छे महिने का business का profit कितने है छे महिने का अगर business का profit पता लगया उसके share से multiply कर दो उसके उसका profit कितने है तो हमने दानिश का निकालने यह जो 10,000 था ना यह 10,000 जो 800 था यह तीनों का profit था है अंजी हाँ वो business का profit था कि सर यह करते करते कहीं हम ना कुछ हो जहें हमें ना कुछ हो जहना है आज गर्व क्यों शानत है कि लगता है मम्मी ने दवाई दूए दी होईगी अज़ाइब दूए यह तो गया profit अभी तो आके और चलेगा गुडविल निकालो वर्किंग नॉट नमबर टू गुडविल कोशन में गुडविल बताओ कितनी गिवन थी शाट अज़ाइब गुडविल है दानिश का शेर बताओ दानिश का शेर 5 वाई 10 कितना 30,000 अब यहां पर उसकी आपने एक चीज ध्यान दिया है यह दानिश का शेर 30,000 है इसको तो अपने 6 बते बारा किया नहीं मेरा कोशन यह है देखो यहां पर बिजनस की गुडविल है 60,000 तो दानिश का शेर ऐसे होना चाहिए दाना 60,000 तो बिजनस की गुडविल है वो तो बिजनस में 6 महीने जी है ना तो 6 बते बारा यह यह लोजिक नहीं है यह लोजिक नहीं है गुडविल गेनिंग रेशो में बटेगी गुडविल जो एमाउंट है ना वो कभी महीनों के इसाफ से टाइम के साफ से नहीं होती है तो सीधा बस गुडविल जो है ना सीधा उसका हिस्सा निकाल देना है उसको छे बटे 12 से कभी नहीं करना उपर वाले कोश्चन में देखो मने छे बटे 12 से किया था क्योंकि गुडविल बांड दिया यह बांड दिया हाफ दामाउंट ऑफ दानीज एक्जिक्यूटर चलो जी करो जनल एंट्रेस हां बस अभी कर रहे है कैपिटल वाला भी है अंजी है सबसे पहले प्रोफिट बांटो प्रोफिट बांटेंगे क्या इस कोश्चन में बंदों को शर सस्पेंस एकाउंट डैबिट अब भगवान इवेदा शर्मीला होर किसे नुना पड़ाई पी एंडल सस्पेंस एकाउंट डैबिट टू दानीज कैपिटल कितना उसको प्रोफिट में इस्सा दिया था फिफ्टी फोर हंड्रेड प्रोफिट बांट दिया उसके बाद बा अन्ना और हजार है अन्ना कैपिटल प्रांजवल कैपिटल तू मिलेगी दानिश कैपिटल को फिर दानिश कैपिटल को पैसे मिल रहे हैं 30,000 उपे 30,000 को आप लोग रेशो बांड़ दो देखना बाकि बच्चों पे पाटनर की रेशो क्या है फाइफ थ्री टू फाइव के एक मोका ओर दे रहा हूं गोतासा इसुधार ने का रहा है ये बताओ दानिश ये निखी तोस्पर टोटल कुटने पैसे दिनी है डोटल टब टो दानिश एक और मोका दे पुछ बच्चे जो सुधरना जाते हैं आज वाला मंडे में हां जी 35,000 पांच लाग उसको कैपिटल के देने हैं 30,000 उसको गुडविल के देने हैं 5400 उसको प्रोफिट के देने हैं तो टोटल मैंने उसको देने हैं 535,400 तो सबसे पहले उसके एक्जिक्यूटर में दानिश कैपिटल एकाउंट डेबिट तू दानिश एक्जिक्यूटर 535,400 535,400 लेकिन अब भी तो हमने उसके पैसे ट्रांसफर किया हैं एक्जिक्यूटर को और एक्जिक्यूटर को अपने पे कितने कर दिये दे अच्छा लगेगा कि कदे नहीं सिखनी हाफ अमाउंट तो हाफ एमाउंट पे कर दो दानिश एक्जिक्यूटर एकाउंट डेबिट पहले उसके एक्जिक्यूटर को अपने पूरे पैसे ट्रांसफर किये अब उसको पे कर दो तो टू बैंक अकाउंट तो पांच पैनती चार्षों का अध्धा बनेगा 267700 बढ़ जिरू